8 सितंबर को किठाना आएंगे उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़। एडीएम जेपी गौड़ के नेतृत्व में प्रशासन ने की रिहर्सल, सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। उपराष्ट्रपति बनने के बाद जगदीप धनखड़ 8 सितंबर यानी गुरुवार को पहली बार पैतृक गांव किठाना आ रहे हैं। उपराष्ट्रपति धनखड़ के दौरे की तैयारियों को पूर्ण कर लिया गया है। आज बुधवार को पूरी रिहर्सल की गई। पुलिस और प्रशासन ने गाड़ियों के काफिले के साथ सभी रास्तों पर रिहर्सल की। एडीएम जेपी गौड़ और एएसपी तेजपाल सिंह के नेतृत्व में प्रशासनिक तैयारियों को अंतिम रूप देते हुए हेलीपैड का निरीक्षण भी किया गया। आपको बता दें, इससे पहले मंगलवार को दो हेलीकॉप्टर ट्रायल के लिए किठाना पहुंचे थे। हेलीकॉप्टर में आए वायुसेना के अधिकारियों ने हेलीपैड पर जगह-जगह निरीक्षण किया। वहीं फाइनल ट्रायल के बाद हेलीपैड के आस पड़ोस में सुरक्षा कर्मियों को तैनात कर दिया गया है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के छोटे भाई रणदीप धनखड़ भी अपने गांव पहुंच चुके हैं। उन्होंने तैयारियों का जायजा लिया तथा बताया कि उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ का गांव में स्वागत किया जाएगा। उपराष्ट्रपति धनखड़ करीब ढाई घंटे तक अपने पैतृक गांव किठाना में रुकेंगे। यहां ग्रामीणों, अपने दोस्तों और परिवार के लोगों से मिलेंगे। इस मौके पर किठाना सरपंच सुबीता धनखड़, हिरेंद्र धनखड़, विजयपाल धनखड़, चिड़ावा एसडीएम संदीप चौधरी, चिड़ावा थाना अधिकारी इंद्र प्रकाश यादव सहित अन्य मौजूद रहे। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ का मिनट टू मिनट कार्यक्रम घोषित, दो घंटा रुकेंगे अपने पैतृक गांव किठाना। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ कल 8 सितंबर को अपने पैतृक गांव किठाना आएंगे। उनके दौरे की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा चुका है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ का मिनट टू मिनट कार्यक्रम भी घोषित किया जा चुका है, जिसके तहत कल सुबह 9 बजे वे किठाना स्थित अपने पैतृक गांव पहुंचेंगे। सुबह सवा नौ बजे jhunjhunu के किठाना स्थित अपने आवास पर जाएंगे। वहां से सवा नौ से सवा ग्यारह बजे तक का समय गांव के लिए सुरक्षित रखा गया है। इस दौरान उपराष्ट्रपति स्कूल का शिलान्यास और अपने अभिनंदन कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। सुबह साढ़े ग्यारह बजे किठाना से सालासर धाम के लिए हेलीकॉप्टर से रवाना होंगे। दोपहर साढ़े बारह बजे सालासर बालाजी मंदिर में दर्शन करेंगे। दोपहर सवा एक बजे सालासर से हेलीकॉप्टर द्वारा खाटू श्याम जी के लिए रवाना होंगे। दोपहर दो बजे हेलीकॉप्टर द्वारा खाटू श्याम जी पहुंचेंगे। करीब 45 मिनट वे खाटू श्याम जी में रहेंगे। दोपहर दो बजकर पचास मिनट पर खाटू श्याम जी से हेलीकॉप्टर द्वारा जयपुर रवाना होंगे। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट पर जयपुर एयरपोर्ट पहुंचेंगे तथा दोपहर तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर राजभवन जयपुर जाएंगे। शाम पाँच बजे बिरला ऑडिटोरियम पहुंचेंगे, जहां पर बार काउंसिलिंग की ओर से अभिनंदन कार्यक्रम रखा गया है। वहीं शाम सात बजे दिल्ली के लिए रवाना होंगे।
युवा खुद के बिजनेस की ओर हो रहे हैं आकर्षित। पूर्व प्रधान युवा बिजनेस में रख रहे हैं रुचि, रोजगार के अवसर भी खुलेंगे। युवा खुद के बिजनेस की ओर आकर्षित हो रहे हैं तथा युवा बिजनेस में रुचि रखेंगे तो रोजगार के अवसर भी मिलेंगे। ये कहना है चिड़ावा पंचायत समिति के पूर्व प्रधान व पिलानी विधानसभा के भाजपा प्रत्याशी रहे कैलाश मेघवाल का। मौका था पिलानी के लोहारू रोड स्थित बालाजी टाइल्स एवं मार्बल्स ट्रेडिंग कंपनी के उद्घाटन का। मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत करने पहुंचे पूर्व प्रधान ने फीता काटकर उद्घाटन किया। इस मौके पर पूर्व प्रधान का रामचंद्र मिस्त्री व महेंद्र ढाका की अगुवाई में माला व साफा उड़ाकर स्वागत भी किया गया। इस दौरान पूर्व प्रधान बजरंग नेहरा, कप्तान मानाराम मोरवा, राजकुमार सिंह पाथड़िया, शीशराम मेघवाल, सुरेंद्र बिशनपुरा, प्रेम सिंह बिशनपुरा, महेंद्र सिंह दतरवाला, मोहर सिंह महला, दिलीप सिंह दतरवाला, संदीप आदि सहित काफ़ी संख्या में लोग मौजूद रहे। आम आदमी पार्टी ने खुडाना ग्राम पंचायत में किया जनसंपर्क। दिल्ली व पंजाब में हुए कार्यों से ग्रामीणों को करवाया अवगत, भाजपा सरकार को बताया जनविरोधी। दिल्ली व पंजाब में सरकार बनाने के बाद अब आम आदमी पार्टी की नज़र राजस्थान के रण को जीतने पर है। इसको लेकर आम आदमी पार्टी के लोग लोगों के बीच जाकर दिल्ली व पंजाब में सरकार बनने के बाद हुए कार्यों से अवगत करवा रही है। आम आदमी पार्टी खुडाना ग्राम पंचायत में पहुंचकर जनसंपर्क किया है। साथ ही लोगों को भाजपा सरकार को जन विरोधी सरकार बताया है। इस दौरान 20 नए कार्यकर्ताओं को भी शपथ दिलाई गई। गांवों-गांवों में जाकर जनसंपर्क किया जा रहा है और सदस्यता अभियान चलाया जा रहा है। सदस्यता अभियान की अगुवाई जयपुर संभाग के प्रभारी धर्मवीर सारण व कोऑर्डिनेटर पिलानी विधानसभा राजेंद्र मावर कर रहे हैं। इस दौरान चौधरी बलजीत सिंह, हरपाल सिंह जाखड़, दुर्गा प्रसाद कुमार, संदीप कुमार आदि मौजूद रहे।
पता है? दिल्ली और पंजाब में केजरीवाल बिजली फ्री, पानी फ्री, राजस्थान में भी तो होगा ना, जो ले आओगे सरकार केजरीवाल जी को ले आओ राजस्थान में, हैं?
राजस्थान में सरकार ले आओ, हम यही कह रहे हैं भाई, राजस्थान में भी लाओगे तो ये सुविधा मिलेगी, तीन सौ यूनिट फ्री मिलेगी, पानी फ्री।
हॉस्पिटल में इलाज फ्री, दवाई फ्री, डॉक्टर कोई फीस नहीं लेता। और दिल्ली की स्कूल इतनी अच्छी बन गई, जो अपने प्राइवेट स्कूल में है ना, उनसे भी अच्छी स्कूल दिल्ली की सरकारी स्कूल बन गई। उन स्कूलों में पढ़ाई फ्री, अच्छी पढ़ाई और वो भी फ्री। यानी कि दिल्ली के अंदर और पंजाब के अंदर एक है सामान्य परिवार जो आप और हमारे जैसा आम आदमी का परिवार होता है, उसकी बीस हजार रुपये प्रति महीने बचत।
चिड़ावा पंचायत समिति में लंपी रोग से अभी तक तिरानवे पशुओं की मौत हो चुकी है। लंपी रोग पशुओं पर कहर बनकर टूट रहा है। चिड़ावा पंचायत समिति क्षेत्र की बात करें तो अभी तक तिरानवे पशुओं की मौत हो चुकी है। कुल पशुओं की बात करें तो इस रोग से 1424 पशु ग्रसित हैं, इनमें 309 रिकवर कर चुके हैं, जबकि पाँच सौ उनासी पशुओं को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। वहीं कुल अड़तालीस तीन सौ एक पशुओं का सर्वे किया जा चुका है। डॉक्टर राजेश ने बताया कि लंपी रोग रोकथाम के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। बता दें कि लंपी रोग का कहर बढ़ रहा है। वहीं राज्य सरकार का दावा है कि इस रोग को लेकर सरकार गंभीर है। वहीं बात करें तो चिड़ावा की गौशाला में लगातार दवा का छिड़काव करवाया जा रहा है तथा रोकथाम के प्रयास किए जा रहे हैं। चिड़ावा नगरपालिका की ओर से गौशाला में छिड़काव भी करवाया गया है तथा नगरपालिका के कर्मचारियों को निर्देशित भी किया गया है कि मॉनिटरिंग करें। जल झूलनी एकादशी पर भगवान को पालकी में विराजमान कर करवाया नगर भ्रमण। जल झूलनी एकादशी पर भगवान कल्याण प्रभु व सत्यनारायण भगवान को पालकियों में बैठाकर नगर भ्रमण करवाया गया। इस दौरान पंडित हीरालाल पुजारी, प्रदीप पुजारी, अशोक पुजारी, पन्नालाल पुजारी, रवि पुजारी, रविंद्र पुजारी, महेश पुजारी, विकास पुजारी, केशव पुजारी, जोनी पुजारी, सत्यनारायण जांगिड़, श्रवण पारिक, लालू खोजी, राम किशन केडिया, अनिल मैमिया, राम अवतार दायमा, प्रदीप दरोगा आदि सहित बड़ी संख्या में लोग मौजूद रहे। पंडित हीरालाल पुजारी ने बताया कि भगवान श्री कृष्ण के जन्म यानी कि जन्माष्टमी के बाद जल झूलनी एकादशी पर माता यशोदा का चूड़ा संस्कार यानी चूड़ा बदलती है। इस दौरान सालेग्राम व लड्डू गोपाल को मंदिर से पालकी में विराजित कर नगर भ्रमण करवाया जाता है और जोड़ में स्नान आदि करवाकर भगवान को वापस पूजा अर्चना के बाद फिर मंदिर में विराजित कर दिया जाता है। गौ सुरक्षा व लंपी रोग के बचाव को लेकर एक दिवसीय सेमिनार का हुआ आयोजन। श्री गौशाला पिलानी व मानव सेवा मंच और पशुपालन विभाग jhunjhunu के संयुक्त तत्वाधान में गौ सुरक्षा एवं लंपी रोग के बचाव को लेकर एक दिवसीय सेमिनार का आयोजन किया गया। श्री गौशाला पिलानी में आयोजित हुए कार्यक्रम के दौरान मुख्य वक्ता पशुपालन विभाग jhunjhunu के संयुक्त निर्देशक डॉक्टर रामेश्वर सिंह, गौ सेवा समिति के प्रदेश प्रवक्ता विष्णु पारिक व श्री पिलानी के पूर्व निर्देशक डॉक्टर चंद्रशेखर मौजूद रहे। इस दौरान निःशुल्क 500 किट वितरित किए गए। इस अवसर पर मानव सेवा मंच के मुकेश भोमिया, सहवर्त पार्षद नगेंद्र नोवाल बंटी, अनूप शर्मा, मनीष चोटिया आदि मौजूद रहे।
सात तारीख को पिलानी गौशाला में मानव सेवा मंच और गौशाला के संयुक्त तत्वाधान में लंपी वायरस के बारे में एक दिवसीय सेमिनार रखा गया। वायरस से बच के हमने कुछ किट्स भी तैयार किए हैं 400 के करीब, जिसमें देसी और विदेशी दवाइयों को मिला के समायोजन करके और वो किट हम निःशुल्क उपलब्ध करवा रहे हैं।
नमस्कार, आज हम सब लोग गौशाला पिलानी में हैं, श्री गौशाला पिलानी। आज यहाँ पर श्री गौशाला पिलानी, मानव सेवा मंच पिलानी और पशुपालन विभाग, इनके संयुक्त तत्वावधान में ये कार्यक्रम है। मैं विष्णु पारिक, प्रदेश प्रवक्ता राजस्थान गौ सेवा समिति, आप सबसे एक अनुरोध करना चाहूंगा कि आज के कार्यक्रम का जो मूल उद्देश्य था वो लंपी बीमारी इस समय जो गोवंश के ऊपर बहुत बड़े प्रहार के रूप में आई है, उसका निवारण कैसे हो, उससे बचाव कैसे हो, उससे लड़ा कैसे जाए, इस विषय को लेकर के की गई थी। आज के।
jhunjhunu. मैं पशुपालकों से ये निवेदन करना चाहूँगा कि यदि गायों में पशु लंपी बीमारी से ग्रसित हो जाता है तो ग्रसित होने के बाद में इसका उपचार तो वैसे तो कोई प्रभावी उपचार नहीं है, लेकिन हम क्योंकि इसमें पशु हाई टेम्परेचर होता है, काफ़ी तेज़ बुखार होता है और नाक से, मुंह से, आंखों से इसमें पानी आना शुरू हो जाता है।